जी तो हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है मेजर ऑफ सेंटर टेंडेंसी या Average का, to represent the complete data set with the help of a single number. हमने अभी तीन चार प्रॉब्लम्स मीन के रेलेवेंट सॉल्व किए कि अगर हमें डेटा नहीं मीन्स मिल जाए और फिर हमने एक ओवरऑल मीन जिसे कंबाइंड मीन भी कह सकते हैं वो किस तरह से आपने बनाना है। अब नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है वो आपको एक डेटा सेट दिया गया है और वो है फ्रीक्वेंसी टेबल। ये वही डेटा सेट है जो कि हमने सेकंड लेक्चर में देखा था, प्लांट हाइट का था कि 30 टोटल प्लांट्स थे और उन 30 प्लांट्स की हाइट का जो डेटा सेट था वो मेंशन था। तो 30 प्लांट थे और उनमें से 6 प्लांट्स की हाइट 86 से 90 सीएम की रेंज में थी, 4 प्लांट्स की हाइट 91 से 95 सीएम की रेंज में, and and so on. Mean का फार्मूला होता है sum of all the values. अब मेरे पास टोटल है 30 वैल्यूज, इसका मतलब है कि मुझे 30 प्लांट्स की टोटल हाइट जो है वो रिक्वायर है, 30 प्लांट्स की। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो फ्रीक्वेंसी टेबल हमने बनाया हुआ है, फ्रीक्वेंसी टेबल, इसमें तो किसी एक सिंगल प्लांट की भी हाइट हमें नहीं पता, एक सिंगल प्लांट की भी हाइट का हमें आइडिया नहीं है। इतना जरूर हमें आइडिया है 6 प्लांट की हाइट एनीवेयर फ्रॉम 86 सीएम टू 90 सीएम, याद है ना उस वक्त हमने कहा था कि फ्रीक्वेंसी टेबल का अगर बहुत बड़ा एडवांटेज है कि हम ह्यूज डेटा सेट को कंपैक्ट करके चंद वैल्यूज में हम लिख देते हैं, तो साथ इसका फिर डिसएडवांटेज भी ये है कि वैल्यूज की जो इंडिविजुअल आइडेंटिटी है वो लॉस्ट हो जाती है, हमें नहीं पता चलता कि किस वैल्यूज की एक्चुअल रीडिंग क्या है। Yes, it is a drawback. फिर हम वैल्यूज को सम कैसे करेंगे, 30 वैल्यूज कहां पर हैं जिन्हें सम करना है। हम डेटे का मिड पॉइंट क्यों कैलकुलेट करते हैं? किसी भी क्लास का मिड पॉइंट इसलिए कैलकुलेट किया जाता है कि सपोज किया जाता है कि इस क्लास में जो भी वैल्यू आएगी एग्जैक्टली आप समझेंगे वो ये है जो सेंटर में है। 86 और 90 का जो सेंटर बनेगा, क्योंकि हमें पता नहीं है कि 6 प्लांट्स की हाइट कितनी है, तो हम कंसीडर करेंगे कि जी इस मिड पॉइंट का 88 का मतलब है अब हम इधर मूव कर जाएंगे और कहेंगे 88 हाइट वाले 6 प्लांट्स है डेटा में, जबकि एक्चुअल ऐसा है नहीं, लेकिन हम इसको इस सेंस में लेंगे कि टोटल जो 88 हाइट वाले 6 प्लांट हैं, इस क्लास का सेंटर बनता है, कैसे करते हैं, दोनों को ऐड कर लें, 2 पर डिवाइड कर दें, मिड पॉइंट आ जाएगा और वो आ रहा है 93।
फोर प्लांट्स ऐसे हैं जिनकी हाइट क्या है? 93। टेन प्लांट्स कैसे हैं जिनकी हाइट क्या है? 98। सिक्स प्लांट की हाइट 103, थ्री प्लांट्स की हाइट 108 और एक प्लांट ऐसा है जिसकी हाइट 113 है। ये 113 या 88 या 83, ये क्या चीजें हैं? ये हैं डेटे के मिड पॉइंट्स। तो मिड पॉइंट्स को हम एक्चुअली उनकी एक्चुअल वैल्यूज कंसिडर करते हुए ये चीज सपोज कर लेते हैं कि जो प्लांट जो कि सेंटर में आ रहा है 88, उसकी हाइट जो है वो कितनी एग्जिस्ट करती है, तो उस हिसाब से आ, उसकी वैल्यूज जो है आ, वो डिटरमिन कर सकते हैं। जी, तो इस तरह से क्योंकि हमें एक्चुअल वैल्यूज पता नहीं है तो हम वैल्यूज को क्या कर लेते हैं, सपोज कर लेते हैं। तो हम सपोज्ड वैल्यूज को यूज करते हुए हम ये सारी के सारी कंसिडर, और अब हमारे लिए इजी हो गया। 88 हाइट के टोटल सिक्स प्लांट्स हैं जो कि पहली क्लास में है। इनकी अगर आपने टोटल हाइट कैलकुलेट करनी हो, 88 प्लस 88 प्लस 88 सिक्स टाइम्स, ठीक है ना, और सिक्स टाइम 88 की बजाय आप सिक्स से उसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं ताकि आपको इनकी वैल्यूज की टोटल पता चल जाए। तो ये टोटल, तो टोटल हाइट आपने कैलकुलेट करनी थी, सिक्स प्लांट्स हैं, ईच ऑफ हाइट 88 कंसीडर करते हुए 528 is the actual height of the six plants in the first class. Similarly, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर ले, four plants each of height 93, दोनों को मल्टीप्लाई किया, टोटल हाइट 372, 372 cm आ गई। 10 मल्टीप्लाई 98, 10 क्या, क्या चीज है, 10 प्लांट्स हैं, 98 हर एक की हाइट को क्यों 98 क्यों कहना है, क्योंकि ये सेंटर में है, हमें एक्चुअल वैल्यूज का पता नहीं है, तो we suppose that every plant has an height which is equal to the mid of that class, जिसे मिड पॉइंट कहते हैं। इसके बाद इन सबको टोटल कर दें, 2935 cm is the total height of how much plant? 30 plants. So divided by 30 to get the mean. The mean height of the plants in this data set is 97.83 cm. ठीक, ग्रुप डेटे का मीन फाइंड करना हो, ये ग्रुप डेटा है, ग्रुप डेटे का मीन फाइंड करना हो तो हमें चूँकि एक्चुअल वैल्यूज हर ग्रुप में पता नहीं, तो हम क्या कैलकुलेट करेंगे, मिड पॉइंट। और मिड पॉइंट का हमें पता है कि मिड पॉइंट को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स के साथ। और जब एफ को एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो it means कि हम क्या कर रहे होते हैं, हम हर ग्रुप का, हर ग्रुप में टोटल वैल्यूज कैलकुलेट करते हैं। F six multiply eighty eight which is X, तो हम हर ग्रुप का टोटल मालूम कर रहे होते हैं। और जब इन सबको ऐड कर दें इसको अगर आप नोटेशन में लिखना चाहें, शुरू में हमने पढ़ी थी सम इंपॉर्टेंट नोटेशन, तो आप कह सकते हैं एफ एक्स हर ग्रुप का टोटल है, ये ग्रुप वन का टोटल एफ एक्स, ये ग्रुप टू का टोटल है, और इन सबको टोटल करेंगे तो ये सम की नोटेशन लगाएंगे ना, सम एफ एक्स, ठीक, डिवाइडेड बाय क्या करना है जी, तमाम वैल्यूज का टोटल, ये वाला थर्टी, और इसको अगर नोटेशन में लिखा जाए तो समेशन एफ, तो ये फिर मीन का फार्मूला बन गया। किसमें, अगर डेटा ग्रुप हो जाए तो मीन का फार्मूला। अगर फार्मूले की बात करते हैं तो ये है, वैसे समझना हो तो आप कहें जी हर हर क्लास को मिड पॉइंट से मल्टीप्लाई करते जाएंगे, ये एक हर क्लास का टोटल आता जाएगा, जिसको क्या कह सकते हैं, जिसको हम कह सकते हैं F multiply by X which is basically the total of each class. और जब आप इन सब एफ एक्स को ऐड कर लेते हो, now it becomes जो है वो आपका वैल्यू जो है वो बन जाएगी, जिसको आप कह सकते हो this is the total 98.83। अब आप आपके शायद किसी के जहन में ये क्वेश्चन आए कि सर आपने रॉन्ग नहीं किया, वैल्यू तो कुछ और थी और आपने हर वैल्यू को जो कि पहली क्लास में हो सकता है कोई वैल्यू यहाँ 87 हो, कोई 88 हो, कोई वैल्यू 89 हो, और आप हर वैल्यू को 88 ले रहे हैं, तो ये तो बहुत ज्यादा आप रॉन्ग नहीं कर रहे। समझ तो शायद ऐसी ही आएगी कि वाकई ये तो बात तो सही है। पहली चीज कर क्या सकते हैं, कर तो नहीं सकते कुछ कि जी आप इसके अलावा फिर क्या वे है, क्योंकि मीन के लिए तो हम वैल्यू को सम करना पड़ता है, वैल्यू है नहीं। आप कहेंगे कि सर इसका मतलब ये तो नहीं है कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो आप रॉन्ग ही कैलकुलेट कर लें। ये बताना चाहता हूं कि अगर आप एक्चुअल डेटा भी यूज कर लें, आपको याद है हमारे पास लेक्चर टू में थर्टी प्लांट्स का एक्चुअल डेटा भी अवेलेबल है। हमने लेक्चर टू में पढ़ा था कि जी हर तीस प्लांट्स हैं, हर प्लांट की इंडिविजुअल हाइट का डेटा हमारे पास है। अगर आप एक्चुअल डेटा भी यूज कर लें, ठीक, तो मैंने कंपैरिजन के लिए क्या किया, मेरे पास चूंकि डेटा अवेलेबल था तो मैंने एक्चुअल डेटा जो कि तीस ओरिजिनल वैल्यूज थी उसको मैंने यूज किया, और मीन क्या आया 97.63 एक्चुअल के साथ। और ये मुझे पता है कि ये मैंने सपोज्ड वैल्यू ली है, कितना फर्क है, डेसिमल्स में सिर्फ डिफरेंस है। और वैसे भी जो मीन आप कैलकुलेट करते हो ना, डेटे का मीन, जैसे बैट्समैन है, बैट्समैन की बैटिंग Average 40.23 है, तो क्या उसने 40.23 जाके स्कोर करना है? ये तो जस्ट उसकी परफॉर्मेंस का एक रफ आइडिया है ना। तो रफ आइडिया मैं बता तो रहा हूं कि ये जो प्लांट्स हैं उनकी हाइट 97 सीएम के राउंड फिगर में है, तो आप ये भी वही कह रहा है।
अब आपको समझ आया कि जब हम डेटा सेट का क्लासेस का जिसमें इंडिविजुअल वैल्यूज हमारे पास नहीं होती, अगर हम उस डेटे का मीन कैलकुलेट कर ले तो ये मीन को बहुत ज्यादा रॉन्ग आंसर हमें नहीं लेके जाएगा। तो मैंने प्रोसीजर एक्सप्लेन कर दिया how to calculate the arithmetic mean, जो कि Average की पहली टाइप है, for the group data as well. अच्छा, बिल्कुल इसी अरिथमेटिक मीन की ही एक एक्सटेंशन कह दें, और ये बहुत ज्यादा हम डिफरेंट सिचुएशंस में यूज भी करते हैं। जब आप वैल्यूज का मीन कैलकुलेट करते हैं तो हम किसी भी वैल्यू को कोई इंपॉर्टेंस या वेटेज नहीं देते, हमारे लिए सारी वैल्यू एक जैसी ही होती है। सिंपली हम उन सबको सम करके और नंबर ऑफ वैल्यू से डिवाइड करके कहते हैं कि ले जी मीन आ गया। लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिसमें हमने कैलकुलेट तो डेटे का मीन ही करना होता है, लेकिन जो तमाम की तमाम वैल्यूज हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट नहीं होती। वेटेज को कहेंगे ना वेटेज, तो इक्वली इंपॉर्टेंट नहीं होती, बल्कि कुछ वैल्यूज ज्यादा इंपॉर्टेंट है उस डेटा में, कुछ वैल्यूज कम। लाइक आपका मेहल जब टेस्ट हुआ था, आपका एडमिशन टेस्ट हुआ था, तो उसमें आपको कहा गया था कि एफएससी के नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर दें, इसकी वेटेज थी, और एंट्री टेस्ट को इससे मल्टीप्लाई कर लें। बेसिकली वो उन्होंने दोनों को इक्वल वेटेज में नहीं लिया था, उनकी वेटेज डिफरेंट कंसिडर की गई थी। ऐसा डेटा जिसमें इक्वल इंपॉर्टेंस ना हो वैल्यूज की, उनकी वेटेज सेम ना हो, तो फिर हम क्या करेंगे, we associate with them certain numerical values, उसके साथ न्यूमेरिकल वैल्यूज अटैच कर देंगे, एसोसिएट कर देंगे, और उसे हम कह देंगे ये इस वैल्यू का वेटिंग फैक्टर है, इस वैल्यूज का वेटिंग फैक्टर है। और वेटिंग फैक्टर क्या करेगा, एक्सप्रेस देयर रिलेटिव इंपॉर्टेंस, वो उसकी वैल्यू की वेटेज हुआ करेगी। तो अब हमारे पास दो चीजें होंगी, एक होगी वैल्यू और एक होगी वेटेज। अब आप, आपके मेरिट बनाते हुए यूनिवर्सिटी ने कहा या आप कह रही है कि जी अपने जो एफएससी के नंबर है उसे आप पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करें। एफएससी के जो मार्क्स है वो डेटा है और पॉइंट थ्री है ये उसकी वेटेज है, थर्टी परसेंट वेटेज ऐसे कह दे। एग्जैक्टली हम कहते हैं कि हमारे पास जो वेट्स हैं उसको अगर आप डब्ल्यू के साथ रिप्रेजेंट कर लें, वैल्यूज हमें पता है एक्स के साथ हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो देखिए मैंने हर वैल्यूज को पहले वेट के साथ मल्टीप्लाई किया और फिर सम किया। अगर वेटेज नहीं करूंगा तो सिंपली वैल्यूज को ऐड करके नंबर ऑफ वैल्यू से डिवाइड करके डेटे का मीन ले लिया जाएगा। लेकिन अगर वेटेज, वेटेड मीन की बात करेंगे तो वेटेड मीन में आपको पहले वैल्यूज को उसके वेट्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, known as weight. Weight means importance. ये कहां से आएगी वेट, ये कैसे हम कैलकुलेट करेंगे किस वैल्यू की कितनी इंपॉर्टेंस या वेटेज है?
ये हम नहीं कैलकुलेट करेंगे, हमें बताया जाएगा। लाइक like, यूनिवर्सिटी ने कहा एफएससी के नंबर को पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करना है, पॉइंट थ्री उसकी वेटेज है। आप कहें किस फार्मूले के तहत पॉइंट थ्री कैलकुलेट किया गया है? ये कोई फार्मूला नहीं है, किसी फार्मूले के तहत नहीं कैलकुलेट किया गया, बल्कि ये सब्जेक्टिवली बैठ के डिसाइड कर दिया कि जी इस, इसकी वेटेज इतनी कर दी जाए और इसकी वेटेज इतनी कर दी जाए। यानी कि जो वैल्यूज की रिलेटिव इंपॉर्टेंस है, जिसे आप वेटेज बोलोगे, वो वेटेज प्री डिटरमिनली डिसाइड कर ली जाती है कि जिसकी वेटेज इतनी होगी इसकी वेटेज इतनी होगी, और divided by sum of W. तो मैंने इसके साथ लिटिल बिट डब्ल्यू सबस्क्रिप्ट में लिख दिया ताकि ये तो मीन की नोटेशन है और डब्ल्यू स्टैंड्स फॉर के ये वेटेड मीन है, जिसमें वैल्यूज को पहले वेट से मल्टीप्लाई करेंगे एंड then सम कर लेंगे। तो ये आपने वैल्यूज का सम नहीं करना, बल्कि वैल्यूज का क्या करना है, वेटेड सम। एक एग्जांपल रीड करते हैं। An examination was held to decide about the award of a scholarship in an institution. The weights of the various subjects were different, importance different. The marks obtained by candidate A and B, दो स्टूडेंट हैं, एक का नाम ए है, एक का नाम बी है, are given below. उन्होंने एग्जाम दिया है मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में, एक ए स्टूडेंट था और एक बी था। और टारगेट ये है, if the candidate getting the highest average score is to be award the, awarded the scholarship. कहता जिसकी Average ज्यादा आएगी ना हम उसको स्कॉलरशिप अवार्ड करेंगे, बट कीप इन माइंड जिन पेपर्स का, जिन सब्जेक्ट का टेस्ट हुआ है उनकी वेटेज क्या है, सेम नहीं है। Who should get it? Who should get it? कहता किसको मिलना चाहिए? डेटा दिया गया है, जो पेपर लिया गया है एक स्टैट्स का, मैथ्स का, इकोनॉमिक्स का और इंग्लिश का, ठीक। वेटेज असाइन की गई है। ये परसेंटेज फॉर्म में भी वेटेज हो सकती है, ये एक्चुअली न्यूमेरिक फॉर्म में भी हो सकती है वेटेज, तो कोई इसमें कंपलसरी नहीं है कि वेटेज जो है वो हमने न्यूमेरिक फॉर्म में देनी है या परसेंटेज फॉर्म में। It may be any one. 40% weightage जो है वो स्टैट्स की है, 30% वेटेज मैथ के नंबर है, 20% इकोनॉमिक्स है और 10% वेटेज इंग्लिश है। हो सकता है ये जो स्कॉलरशिप हो ये मैथ स्टैट्स के रेलेवेंट हो, तो वो स्टूडेंट हमें पिक करना चाहिए जिसका मैथ स्टैट्स सबसे बेहतर हो, फिर ठीक है उसमें इकोनॉमिक्स भी आनी है, इंग्लिश भी आनी चाहिए ताकि रिटर्न, लेकिन इतना ज्यादा वेटेज ना दें कि जी अगर उसकी इंग्लिश बहुत बेहतर है तो हम कहें जी इसको मैथ का या स्टैट्स का स्कॉलरशिप दे दिया जाए। तो मेनली तो मैथ स्टैट्स बेहतर होना चाहिए ना, इसीलिए इसकी वेटेज उन्होंने ज्यादा रखी है और इंग्लिश की उसने वेटेज कम की है। एक्स डेटे को बोलते हैं, ए का मतलब है स्टूडेंट ए का डेटा। स्टूडेंट ए ने स्टैट्स में 70 मार्क्स लिए, मैथ में 90, इकोनॉमिक्स में 50 और इंग्लिश में 60, और इसी तरह से ये बी स्टूडेंट की परफॉर्मेंस आ गई। अगर इनको टोटल किया जाए, टोटल मार्क्स की बात की जाए, तो इस स्टूडेंट ने 270 टोटल मार्क्स लिए चार पेपर में और बी के भी टोटल 270 है चार पेपर में।
अगर मैं फिलहाल ये वेटेज कंसिडर ना करूं, सिंपली इनकी Average करूं, 270 को 4 पर अगर डिवाइड कर दिया जाए तो 67.5, 270 को 4 पर डिवाइड कर दिया जाए तो 67.5, यानी कि टोटल नंबर जो सेम है तो दोनों की Average भी सेम। तो Average वाइज तो दे स्टूडेंट एक जैसे हैं, लेकिन हम रॉन्ग क्या कर रहे हैं, इसमें वेटेज दी हुई है और हम वेटेज को फिलहाल ले ही नहीं रहे। ठीक, वेटेज होनी चाहिए ना, बिल्कुल होनी चाहिए। 40% वेटेज का मतलब होता है अगर इस स्टूडेंट ने स्टैट्स में एक नंबर लिया है तो आप समझ ले उसने 40 नंबर लिया। मैथ में एक नंबर लिया तो 30, तो स्टूडेंट ने मैथ में कम नंबर लिया। आपने कहा सर दोनों में एक एक है, that's true. अगर वेटेज नहीं है तो फिर तो ये बराबर है, लेकिन अगर वेटेज कंसिडर की जाए तो 40% का मतलब है इसके 40 नंबर है, एक नहीं है। इसका एक नंबर 30 के बराबर है और इकोनॉमिक्स में एक नंबर लेना 20 के बराबर है, इंग्लिश में एक नंबर लेना 10 के बराबर है। एक स्टूडेंट स्टैट में एक नंबर लेता है और दूसरा स्टूडेंट इंग्लिश में अगर 4 नंबर लेना, 4, तो आप समझ लो वो इसके बराबर जाएगा, क्योंकि एक, एक नंबर की वेटेज सिर्फ 10 है, 10 को 4 से जरब देंगे तो 40 बनेगा वेटेज, इसका यही मतलब है। अब पहले स्टूडेंट के नंबर है 70, हर एक नंबर की वेटेज है 40, मैं कहूंगा इसके वेटेड नंबर कितने हैं, 2800। मल्टीप्लाई करना है ना, वेटेड मार्क्स बनाने के लिए या वेटेड वैल्यूज बनाने के लिए क्या करना है, multiply the value with their respective importance, that is weights. आप कह ले कि एक नंबर 40 का तो 70 नंबर लेने का मतलब है उसने 2800 नंबर इस पेपर में गेट किए हैं वेटेज वाइज। सिमिलरली एक नंबर 30 का 90 मार्क्स का मतलब है उसने 2700 मार्क्स लिए हैं मैथ्स में, ये बन गए उसके क्या बन गए, वेटेड मार्क्स। फार्मूला क्या कहता था, फार्मूला कहता था कि आप वैल्यूज को वेट्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे, वेटेड वैल्यूज बनेगी तो फिर सम करना है। अब हम इसको सम करेंगे तो जब आप वेटेड वैल्यूज का सम करेंगे तो 7100 उनका सम बनता है। सिमिलरली जो सेकंड स्टूडेंट बी है उसके भी वेटेड मार्क्स कैलकुलेट करें, बी के, ये बी के वेटेड मार्क्स हैं, और जब आप इनको सम करेंगे तो ये बी स्टूडेंट्स का वेटेड एग्रीगेट या वेटेड टोटल मार्क्स आ जाएंगे। डिवाइड किससे करना है फार्मूले में, सम ऑफ वेट्स, और सम ऑफ वेट है 100, तो 71 को जब 100 पे डिवाइड करेंगे तो 71 Average बनती है और इसकी Average 72 बनती है। ये इंपॉर्टेंस या वेटेज के साथ Average है जिसके मुताबिक student B should get the scholarship. Although उसके नंबर और उसके नंबर बराबर है, लेकिन वेटेज वाइज अगर देखा जाए तो बी स्टूडेंट को स्कॉलरशिप मिलना चाहिए। आप अगर लॉजिकली सोचें तो ऐसा क्यों हो रहा है, देखें इस स्टूडेंट बी के यहाँ 15 नंबर ज्यादा है ए की निस्बत, क्योंकि उसने यहाँ 70 लिए या 85 लिए हैं। दूसरा पेपर हुआ है तो उसने पंद्रह नंबर इसके ज़्यादा आ गए। आप क्या देखें, उसके स्टैट में ज़्यादा थे तो फिर क्या हुआ, वो मैथ में ज़्यादा ले रहा, बराबर हो गए, बात तो ठीक ही है। इसके इकोनॉमिक्स पे पाँच ज़्यादा आ गए, उसने कवर कर लिया इंग्लिश के पाँच में, तो फिर टोटल तो सेम ही बनता है ना। तो फिर इसको क्यों मिल रहा है? इसकी रीजन है जिस पेपर में उसने अच्छे नंबर लिए हैं उसकी वेटेज ज़्यादा है, उसकी वेटेज ज़्यादा है। एक नंबर ज़्यादा लेने का मतलब है चालीस नंबर ज़्यादा ले लिए, और अगर उसने एक नंबर मैथ में ज़्यादा लिया तो उसने तीस ज़्यादा लिए। अब जिसकी वेटेज ज़्यादा थी वहाँ उसकी परफॉर्मेंस बेहतर है, और बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। अब कुछ मैं मैं मतलब मेरे जो हमसाए थे उनकी बेटी ने भी मेरी यूनिवर्सिटी में इधर अप्लाई किया, एफएससी के नंबर भी लिए हुए और टेस्ट भी हुआ। अब हो क्या रहा है, वो कंफ्यूज हैं। उसकी किसी फ्रेंड का एडमिशन हो गया, वो कहती जी कि मेरे नंबर 900 थे और उसके नंबर थे 850 या 840, और मेरा एडमिशन रह गया है 900 मेरे नंबर है, उसके नंबर उससे कम है और उसका एडमिशन हो गया है। मैंने पूछा बेटा आपके टेस्ट जो रिटन टेस्ट हुआ था उसके नंबर, कहती हाँ रिटन टेस्ट के उसके नंबर थोड़े ज्यादा थे, थोड़े ज्यादा नंबर थे, लेकिन कहती जी मेरे एफएससी के 50 नंबर ज्यादा थे। एक्चुअली इस दफा हमारी यूनिवर्सिटी ने टेस्ट की वेटेज क्या कर दी, 70%, और एफएससी के नंबरों की वेटेज है 30%। यानी कि अगर उस बच्ची के एफएससी में एक नंबर ज्यादा है अपनी फ्रेंड से तो वो सिर्फ 30 ज्यादा है, लेकिन अगर उसकी फ्रेंड का टेस्ट में एक नंबर ज्यादा आ गया ना तो उसके 70 उससे ज्यादा हो गए। बस यही मैं उसको समझाई जा रहा, जाहिर है बच्चों ने तो यही कहना है, देखें जी मेरे 900 थे एफएससी में, मेरा एडमिशन नहीं हो रहा, उसके 850 हैं, चाहे उसके टेस्ट में मेरे थोड़े नंबर ज्यादा ही मुझसे क्यों नहीं आ रहे, लेकिन मेरे तो 50 नंबर ज्यादा है और उसके टेस्ट से मेरे सिर्फ 30 नंबर ज्यादा है, तो उसको क्यों एडमिशन मिल रहा है? तो मैं उसको यही कह रहा था वेटेज सेम नहीं है, ठीक है ना। एग्जैक्टली यही हो रहा है कि वेटेज चूँकि सेम नहीं, जिसकी वेटेज ज्यादा अगर उसमें परफॉर्मेंस बेहतर है तो वो ओवरसीट कर जाएगा, और इस एग्जाम्पल में भी एग्जैक्टली यही हो रहा है। ठीक है जी, कोई क्वेश्चन तो नहीं आपने करना जी? हमारा बड़ा ओल्ड फ्रेंड है मीन, याद है ना, मैं फिफ्थ क्लास से हमारे साथ चल रहा है। जब भी हमें जरूरत पड़ती है हम रूटीन में इसी इसी मीन से कैलकुलेशंस करते हैं। तो this is our old friend, पुराना दोस्त है हमारा। Average का जिक्र आता है, हम कहते हैं Average मीन को ही कहते हैं, लेकिन अब आपने Average सिर्फ मीन को नहीं कहना।
माइंड करेंगे बाकी लोग भी, क्योंकि ये भी तो Average ही है और ये क्या है, बिल्कुल ये Average है। तो Average अब सिंपल मीन नहीं है, बल्कि Average अब ये भी होती है, ये भी Average की टाइप है ना। हम सिर्फ अभी ये डिस्कस कर रहे हैं, जब भी मीन का लफ्ज हमारे जहन में आता है हम मीन कैलकुलेट करते हैं, हम ये नहीं देखते, इसलिए कि इससे पहले हम शायद इनसे वाकिफ ही नहीं थे, ऐसा ही था ना। अब आपको बताना है कि ये आपका दोस्त ओल्ड फ्रेंड मीन आपको कब मिसलेड करेगा, धोखा दे जाएगा, और आप कहेंगे नहीं नहीं यार ये तो हमने तो इसके ऊपर बड़ा बिलीव किया था, ये तो हमें रॉन्ग इंफॉर्मेशन दे रहा है। मैं ये नहीं कह रहा हमेशा, आपको सिचुएशन भी तो देखनी है ना। ये दो सिचुएशन में आपने Average के लिए मीन से मदद नहीं लेनी, मीन कैलकुलेट नहीं करना। मैं ये नहीं कह रहा हमेशा, इन दो सिचुएशन में केयर करनी है। जैसे लाइक मेडिसिन है ना, डॉक्टर मेडिसिन देता है इफेक्टिवनेस के लिए, लेकिन कभी कहता नहीं यार इससे आपको एलर्जी है, ये देगा ना तो फायदे की बजाय नुकसान है। एग्जैक्टली मीन फायदे की बजाय नुकसान देगा, इसलिए कि आपको वो इंफॉर्मेशन ही ठीक तरह से नहीं प्रोवाइड करेगा। तो आप कहेंगे मीन का फार्मूला गलत है? नहीं, फार्मूला गलत नहीं है, आपने गलत सिचुएशन पिक कर लिया उसको लगाने के लिए। कौन सी ऐसी दो सिचुएशन हैं जिसमें Average के लिए आपको मीन से मदद नहीं लेनी? पहली, when objective is to find the value that are exactly at the center of the data. आपको ऑब्जेक्टिव दिया गया, आपको कहा गया ये वैल्यूज हैं, एग्जैक्टली वो वैल्यू फाइंड करो या बताओ जो डेटे के सेंटर में है। आप फौरन कहें जी मीन ना कैलकुलेट कर ले, पूरे डेटा की एक वैल्यू मीन, और इससे हम कह देंगे जी आधी वैल्यू ऊपर हो गई, आधी वैल्यू मीन से नीचे होगी तो मीन सेंटर में हो गया। कतन गलत है भाई। मेरा ऑब्जेक्टिव ये था, I want to find the value which is exactly at the centre. आधी इधर आधी इधर करनी थी मुझे, तो आप कहें जी मीन फाइंड कर दें, आधी आधी इधर उधर हो जाएगी, कतन नहीं होगी। चेक करें इसको, फर्ज करें ये वही डेटा है, कहता find the value which is exactly at the centre of the data, middle one, middle value. डेटे को आप पहले अरेंज कर लें, अरेंज कर लिया मैंने। अब जरा देखिएगा, मैं डेटे का मीन फाइंड करने लगा हूं। मीन हमें आता है ना, आप इस डेटे का मीन फाइंड कर लें, सारी वैल्यूज को ऐड कर दें, नंबर ऑफ वैल्यूज से डिवाइड कर दे और डेटे का मीन आ जाता है 75। अब जरा देखिएगा कहां पर आएगा, 75 यहां पर आता है। 75 is the mean of the data. क्या डेटे का मीन जो आता है वो डेटा ही की कोई वैल्यू जरूर होनी चाहिए? कतन नहीं। 75 मीन जरूर है, लेकिन कोई भी वैल्यू 75 नहीं है, तो कोई कंडीशन तो नहीं है कि data must be a value of the mean, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब जरा देखिएगा, चार वैल्यू इस 75 से कम है, एक दो तीन चार, और ज्यादा है पांच, बड़ी जो इससे है।
तो फिर सेंटर में तो ना हुआ। सेंटर तो ना ना हुआ। तो mean is not the center जबकि हमें उसने क्या कहा था? उसने कहा था ऐसी वैल्यू फाइंड करो जो एग्जैक्ट सेंटर में हो। और हमने कहा चले मीन ले लेते हैं, वो सेंटर में होता तो रॉन्ग हो गया ना फिर। अब करना क्या, ये बात की बात है। पहले पहचान तो लो कि जी यहाँ मीन नहीं यूज़ करना। ओके क्या करना वो बात की बात। सेकंड कब मीन आपने यूज़ नहीं करना? When the data contains outlier technical word है आउटलायर आउटलायर किसी भी ऐसी वैल्यू को कहेंगे जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डेटे में लार्ज हो या स्मॉल हो जाए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अब किसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहेंगे? लाइक like आपकी क्लास में स्टूडेंट बड़ी अप्रोप्रिएट हाइट में है, ठीक है ना? Five three five four five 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 six इस तरह से होगी। उसमें वो पाकिस्तान का जो सबसे हाइट वाला शख्स था, दो, वो ला के आपकी क्लास में बैठा दूँ। और आपकी क्लास की Average चले जाए सिक्स पॉइंट वन पे। मैं कहूँगा वेरी गुड यार, इस क्लास के तो बच्चे बड़ी हाइट में है सिक्स पॉइंट वन Average बनती है। हो गया ना मिसलीडिंग वो दो वैल्यू ने सारी गड़बड़ कर दी। बिल्कुल। वो आउटलायर है आपकी क्लास के। वो आपकी क्लास के आउटलायर्स हैं। और मीन ने आपको अब मिसलेड कर दिया। क्या मिसलेड किया? हम समझ रहे थे क्लास की Average 6.1 के करीब करीब है, वो तो दो शख्सों ने सारी गड़बड़ की है। निकालो उसको। निकाला तो पता चला क्लास की Average 5.3 5.4 बनती है। हाँ ये अब ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है। तो आउटलायर ने मीन की शक्ल बगाड़ दी। देखेंगे example okay The following data represents the monthly income in thousand of rupees of farmers in a certain village. किसी गाँव में फार्मर्स ने गवर्नमेंट को अप्लाई कर दिया कि जी हमारी इनकम बड़ी कम है, हमें फाइनेंशियल सपोर्ट दे दें। हम नहीं अपने लिविंग का गुजारा नहीं हमसे हो पा रहा तो आप हमें आ, कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट दें। गवर्नमेंट ने कहा ठीक है हम सर्वे करवाते हैं। पहले फार्मर से उस गाँव पे गए सर्वे किया पता चला उसकी इनकम जो है वो थर्टी फाइव थाउज़ेंड है। रुपीस में लिखा गया ना ऊपर थर्टी फाइव थाउज़ेंड। दूसरे फार्मर से पूछा थर्टी सिक्स थाउज़ेंड। तीसरे फार्मर से पूछा thirty eight thirty nine forty forty two forty four forty five and five hundred thousand. Thousand में फिगर है ना? फाइव हंड्रेड थाउज़ेंड पाँच लाख बनता है ना? पाँच लाख। तो ये बड़ा जिम्मेदार होगा वहाँ पर। तो है तो फार्मर, उसी गाँव में रहता है तो डेटा तो लेना पड़ेगा ना। फार्मर का डेटा जो ले रहे थे ठीक है, फार्मर का डेटा लेते हैं। गवर्नमेंट के ऑफिसर ने सारा डेटा लिया, कंपाइल किया। कंपाइल कैसे किया? अब हर एक के तो नहीं भेजना कि एक की इनकम 35 है, एक की 36 है, एक की 39 है, एक की 40 है, वो Average भी दे दे।
Average ही हमें आती ना, आप कहें Average का मतलब मीन, फिलहाल तो हम मीन को ही जानते हैं तो उसी से मीन, तो मीन आपने फाइंड कर दिया and that data mean is 91,000। अब डेटे का मीन चूंकि आपके पास 91,000 आ रहा है तो हम इसको इस तरह से समझेंगे कि every value in the data set is of 91,000। अब जरा देखिएगा, क्या ये जो इंडिकेट किया जा रहा है वो वाकई 91,000 है या नहीं?
कितने बजे क्लास है? पाँच मिनट।
हाँ, 91,000 है या नहीं, ठीक है। तो ये वैल्यू अगर आप 91,000 की बात करते हो तो ये इस तरह का ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। ये फार्मर कहेंगे कि जी आप मीन ठीक है, मैंने कैलकुलेशन में कोई मैंने मिस्टेक नहीं की, मीन बिल्कुल ठीक मैंने कैलकुलेट किया है। ये फार्मर कहेंगे कि सर ये क्या रिपोर्ट आ रही है कि जी इस गांव के फार्मर की इनकम इक्यानवे हजार के राउंड अबाउट है, तो इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस की जरूरत नहीं है। ये सब नहीं शोर मचाएंगे। ऑफिसर तो कहेगा यार मैंने तो बिल्कुल ठीक मीन कैलकुलेट किया है, मजबूरी है ना, सारा डेटा तो नहीं भेजना होता। ये कहेगा यार तुम मेरी बेइज्जती कर रहे हो, मेरी इनकम पांच लाख है और तुम कह रहे हो जी गांव के फार्मर की इनकम इक्यानवे के इक्यानवे हजार के करीब करीब है। दोनों ही राजी नहीं है। आप ऑफिसर कहता मैंने मीन की कैलकुलेशन बिल्कुल सही की है, सब चीजें सही हैं, और भाई ये टूल गलत इस्तेमाल कर लिया आपने, that is outlier, extraordinary large, not the true representative of your data. Oh mean गलत, मीन मिसलीडिंग, दोस्त ने धोखा दे दिया है, बिल्कुल दिया धोखा आपने। अब क्या करना जी, करेंगे कुछ इसका, बातें आपको समझा दी। Don't calculate mean when the objective is to find the value which is exactly at the center. Don't calculate mean whenever there is an outlier in the data. अभी मैंने आपको ये नहीं समझाया कि अगर ये वैल्यू फर्ज करे पांच की बजाय उसकी वैल्यू नब्बे हजार होती, नाइन्टी थाउजेंड थाउजेंड, तो क्या ये आउटलायर है? आप कहें जी लार्ज तो है, मैं कह रहा हूं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लार्ज है। हाँ, ये कोई पैमाना नहीं है आपके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लार्ज वाला, तो आप क्या करें फिर? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लार्ज वाला पैमाना नहीं है तो आप क्या करें फिर? यस, सोल्यूशन बता देते हैं आपको क्या करें, लेकिन कम अज कम मीन तो ना ना कैलकुलेट करें। हम इसे कहते हैं ये डेटा में पोल्यूशन आ गई है, डेटा आपको सही तरह से नहीं समझ आएगा। ओके, तो फिर करना क्या है? कहता फिर और एक Average यूज कर ले, मीडियन। मीडियन यूज करें, ये इन दोनों बीमारियों का हल है। मीडियन कहां पर है हमारे डेटे में? और मीडियन आ रहा है, ये देखिएगा This one ये हम नहीं, मैं इसकी रीजन बता दूंगा ये क्यों हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ये नहीं, हम दो चीजें डिस्कस करेंगे। मीडियन, मीडियन क्यों डेटे का कैलकुलेट करना था? Whenever there is an outlier in the data and when the objective is to find the value which is exactly where, which is exactly at the center of the data, calculate median. ठीक, चले जी, अब मीडियन को मैंने सिचुएशन एक्सप्लेन कर दी। Objective is to find center, data contain outlier, use, क्या यूज करें? मीडियन। अब जरा डेफिनेशन देखिएगा। Median is the value, value spelling करता है, median is the value that divides the arranged data, data को अरेंजमेंट्स के बाद, into two equal parts. Center हो गया ना, 50% data below that value, 50% data above that value. Median is exactly at the center of the data. Yes, यही ढूंढ रहे हैं। वो कहता है फिर मीडियन ले लें, मिड मीडियन से पता चल गया जी, Average मीडियन से ले, सेंटर में होगी। कैसे कैलकुलेट करना कैसे है? वो कहता है मीडियन डेटे की इस लोकेशन पे, इस जगह पे जो वैल्यू पड़ी होगी वो बिल्कुल सेंटर में होगी। ये कौन सी जगह बनती है? एन का पता है, नंबर ऑफ वैल्यू, उसमें कर ले वन प्लस, अगर ट्वेंटी है तो प्लस वन ट्वेंटी वन हो जाएगा, ट्वेंटी वन है तो प्लस वन ट्वेंटी टू हो जाएगा। कहता फिर मीडियन मिड दो पे तकसीम कर दे, और यहां लिखा हुआ टी एच, अगर ट्वेंटी हो और ट्वेंटियथ हो, फर्क है ना, ट्वेंटी और ट्वेंटियथ में बीसवीं, बीस, बीस स्टूडेंट्स, बीस लोग, ट्वेंटियथ स्टूडेंट सिर्फ एक, लोकेशन कहां, बीसवां, रोल नंबर लगे हुए हैं या सीटों पर बैठे हुए हैं। मैं कहता हूं यार ये बीस लोग आ जाओ, तो आप जो बीस लोग होंगे उठ के आ जाएंगे। मैं कहूंगा यार ये तरतीब में जो ट्वेंटियथ स्टूडेंट है वो आए, तो सिर्फ एक ही उठ के आएगा ना, और एक अपनी मर्जी तो नहीं आएगा, जो ट्वेंटियथ लोकेशन पर बैठा होगा। मीडियन कहां पर है डेटे में, उसकी लोकेशन ये है। और इसी चीज को अगर मैं ग्राफिकली बताऊं तो समझ लें ये डेटा मैंने अरेंज करके रखा हुआ है, ये वैल्यू मीडियन है। क्यों? मैंने कहा ये बिल्कुल सेंटर में है और इसकी मैथमेटिक्स में ये लोकेशन है, ये लोकेशन है मीडियन की। Median value 50% data below it and 50% data above it, ये वैल्यू मीडियन सेंटर में। और आपने कहा जी इस तरह वैल्यू तक पहुंचना कैसे है, ये कौन सी लोकेशन बनती है, ये वाली लोकेशन बनती है, ये वाली। अब जरा देखते हैं इसको एक न्यूमेरिक की मदद से। डेटा क्या है? The following data represents the weekly TV viewing time in hours for 20 respondents. Data collect किया गया कि वो एक वीक में टोटल कितना टीवी देखते हैं। एक शख्स ने कहा मैं पूरे वीक में बड़ा कम टाइम होता है, मैं हार्डली 20 से 25 मिनट रोजाना देखता हूं, तो एक वीक में कोई 5 घंटे बनते हैं।
एक ने कहा जी मेरे, मैं दो तीन घंटे रोजाना देख लेता हूं तो चौदह पंद्रह घंटे तो डेटा रिकॉर्ड हो रहा है। टीवी कंपनी वाले थे, वो देखना चाहते थे कि ताकि वो टीवी पर एड शेड और इस तरह की कोई चीजें दे सके। एक कहता जी मैं तो सिक्सटी सिक्स आवर्स भी आप इतना टीवी देखते हैं, मैं यार बीमार रहता हूँ, घर में पड़ा रहता हूँ, मैंने कहा चले टीवी देखते जाएं, ठीक है ये भी एक डेटा है, अब क्या करें डेटा तो है। कहता है फिफ्टी परसेंट रिस्पोंडेंट कितना टीवी देखते हैं, यानी कि पचास परसेंट लोग कितने घंटे टीवी देखते हैं। आप क्या जी मीन कैलकुलेट कर दें, नहीं वो सेंटर में तो नहीं होगा, सेंटर में तो मीडियन होगा। तो पहले आप मीडियन की लोकेशन फाइंड करें, लोकेशन ऑफ मीडियन कैसे, size of n plus one divided by two observation in the data. N कितना है जी, twenty plus one twenty one, twenty one को टू पर डिवाइड करेंगे तो ये क्या बनेगा, टेन पॉइंट फाइव। तो कौन सी ऑब्जर्वेशन बन गई, ten point fifth observation in the data. इस लोकेशन पे जो वैल्यू पड़ी है वो बिल्कुल सेंटर पे। आपके साथ दसवीं लोकेशन या टेंथ लोकेशन तो पता है, ये टेन पॉइंट फिफ्थ लोकेशन ये क्या होती है जी। अब आपने इस लोकेशन को पढ़ना कैसे है, इस लोकेशन का बताऊं क्या मतलब है कि दसवीं लोकेशन पे जो वैल्यू पड़ी है वहां चले जाओ, जी वहीं जाना है, नहीं, हाफ वन बाई टू है ना, उससे मजीद हाफ आगे चले जाओ, बिल्कुल सेंटर में पहुंच जाओ। दसवीं लोकेशन पे जाने के बाद आपके जिससे आगे ग्यारहवीं आ जाती, ग्यारहवीं पे जाना नहीं, दसवीं पे रहना है नहीं, सर फिर कहां जाना है, दसवीं और ग्यारहवीं के हाफ पे चले जाओ। दसवीं, ये दसवीं लोकेशन, ये ग्यारहवीं लोकेशन, मैं आपको कहता हूं यहां चले जाओ, तो फिर दसवीं के बाद हाफ जाएंगे तो यहां आएगा ना सेंटर में, दसवीं और ग्यारहवीं का सेंटर लोकेशन। बिल्कुल इस पर पहुंचना कैसे है, आप क्या करेंगे, इसका होल नंबर ले लें, टेंथ होल नंबर पॉइंट फाइव जो कि इसका फ्रैक्शनल पार्ट है, आधा, किसका आधा, दसवीं और ग्यारहवीं का डिस्टेंस कितना बनता है, तो इसके बाद का होल नंबर कौन आएगा, इसके बाद होल नंबर आएगा इलेवन और इससे पहले का होल नंबर आएगा क्या आएगा, टेंथ। अब इस वैल्यू यहां से नोट करें, टेंथ वैल्यू थर्टी है, इलेवेंथ वैल्यू कितनी है थर्टी वन, यहां वैल्यूज मैंने रख दी थर्टी पॉइंट फाइव, यहां पर आ गया। देखें ये दस वैल्यू इससे कम है और दस वैल्यू इससे ज्यादा है, तो क्या आ गया ना median exactly at the centre of the data. तो बिल्कुल median is a value which is exactly at the centre of the data.